तो सबसे पहले हमें चाहिए पैराफिन वैक्स। पैराफिन वैक्स रख लेंगे ट्रॉली पे। देन नेक्स्ट चाहिए हमें गॉस पट्टी, वैक्स हीटर, कॉटन इस तरह से कटा हुआ हॉट एंड कोल्ड कंप्रेशन के लिए अगर आप देना चाहते हैं तो इस तरह की कॉटन भी हम टू स्ट्रिप कट करके रख लेंगे, एक हॉट के लिए एक कोल्ड के लिए। नेक्स्ट हमें चाहिए Q tips, earbud, big bowl, cleansing milk, cleanser according to skin type. Then हमें चाहिए toner according to skin type. आप रोज वाटर भी ले सकते हैं, रोज वाटर का यूज आप ऑल टाइप्स ऑफ स्किन पर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमें चाहिए स्क्रब, ये ओटमील स्क्रब है एंड मसाज के लिए क्रीम, ये पिस्ता क्रीम है। तो मैंने ये कैविटी में निकाल के पहले से ही और इसे सेलोफेन शीट से इस तरीके से कवर करके रख दिया है, ठीक है। Wet cotton for cleaning, four by four finger की शेप में कटी हुई इस तरह से कॉटन हम वेट करके यूज करेंगे क्लीनिंग के लिए। और इसी में मैंने वेट कॉटन से ही आई पैड्स भी कट करके रख लिए। आई पैड्स आप वो वेट कॉटन में ही कट करें, ड्राई कॉटन में कट ना करें। नेक्स्ट कुछ पीसेस हम ड्राई कॉटन के भी रख लेंगे, अगर हमें नीड होती है तो ड्राई कॉटन भी हम ट्रॉली पे रख लेंगे। Hand sanitizer, baby oil for makeup removing, moisturiser, SPF ले लेंगे हम, दो ब्रशेस रख लेंगे आप। अगर आपके पास दो ब्रशेस हैं तो आप दो ब्रशेस रख लीजिए, एक पैक की एप्लीकेशन के लिए एंड एक स्क्रब की एप्लीकेशन के लिए, ठीक है। ये बेसिक ट्रॉली है हमारी, बट इसमें जो पैराफिन वैक्स यूज करेंगे हमें इसमें दूसरा ब्रश चाहिए होगा पैक की एप्लीकेशन के लिए, बट हम फिर भी दो ब्रशेस रख लेंगे। नेक्स्ट हमें चाहिए scissor, disposable headband, two spatula ले लेंगे हम एंड एक ही हम ब्लीच ब्रश ले लेंगे, इससे हम अपनी पैराफिन वैक्स की एप्लीकेशन करेंगे, ठीक है। कॉमेडोन एक्सट्रैक्टर, एक इस तरीके से खाली बाउल ले लेंगे हम वेस्ट रखने के लिए, जो भी हमारी कॉटन का वेस्ट होगा वो हम इसमें रखेंगे वेस्ट बाउल में। एंड एक हमें चाहिए मीडियम टॉवल फॉर फ्रंट की ड्रैपिंग करने के लिए। स्मॉल टॉवल, आप अपने हैंड्स को क्लीन करने के लिए एक स्मॉल टॉवल रख लेंगे। एक बाउल में हम पानी रख लेंगे। एंड नेक्स्ट हमें चाहिए सोडा एंड मशीन यूज करेंगे हम स्टीमर। तो जो भी हमारे टूल्स एंड प्रोडक्ट्स थे, जो भी सामान था हमारा, वो सारा एक जगह इस तरीके से फेशियल ट्रॉली पर हम सेट कर लेंगे।